आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
If A and B are positive acute angles satisfying the equalities 3 cos square A plus 2 cos square B equals to 4 and 3 sin A upon sin B is equals to 2 cos B upon cos A, then A plus 2B is equal to. हमें जो है इस क्वेश्चन में इनइक्वालिटीज इनइक्वालिटीज को यूज करके a plus two B की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पे हमें गिवन है that 3 sin A upon sin B is equals to 2 cos B upon cos A, ये हमें यहाँ पर गिवन है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये वाला टर्म जो है इसे हम डिनोमिनेटर LHS के डिनोमिनेटर को हम RHS की साइड ले जाएंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। और तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा 3 sin A is equals to 2 cos B sin B upon cos A। अब हम क्या करेंगे, इन्हें दोनों side LHS and RHS side पे cos A से डिवाइड कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, divide both the sides by cos A। Okay, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 3 sin A upon cos A is equals to, अब 2 sin A sin B है ये, तो 2 sin A sin B की वैल्यू क्या होती है, sin 2b, और ये हो जाएगा cos A into cos A। तो ये क्या हुआ हमारा, ये तो बन गया 3 tan A और ये हो गया हमारा sin 2b upon cos square A, ये हमारा इसका ये वैल्यू बन गया। तो हमारे पास क्या आया, अब हम ये 3 को भी इधर राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो ये कितना बन जाएगा, ये हमारा हो जाएगा tan A, हमारी tan की वैल्यू आ जाएगी tan A की, कि tan A किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा sin 2b upon 3 cos square A के, ये tan A आया। अब हम क्या करेंगे कि जो RHS वाला पार्ट है, मीन्स ये वाला जो पार्ट है हमारा, ये इसमें हम इसको हम cos 2b से cos 2b से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई करेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसमें करेंगे cos 2b से इसको हम डिवाइड और मल्टीप्लाई दोनों कर देंगे। उससे क्या होगा, उससे हमें आगे इसे और सोल्व करने में हेल्प मिलेगी। वो कैसे होगा, वो तो ये हो जाएगा हमारा tan A तो एज यूजुअल रहेगा, और ये क्या हो गया sin 2b upon cos 2b इंटू इधर क्या बचा cos two B upon three cos square A, ये इधर टर्म्स बचेगी। तो ये वाली टर्म तो क्या बन गई, टेन टू बी हो गई, और ये वाली टर्म एज यूजुअल रह जाएगी। लेकिन इसमें cos टू बी जो है, इस cos टू बी को हम two cos square theta minus one भी लिख सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसे चे-, और चेंजेस करेंगे तो ये कितना बन जाएगा, ये हो जाएगा tan A is equals to tan two B into, अब cos टू बी को हम क्या लिख सकते हैं, two cos square B minus one, और होल अपॉन में हमारे पास क्या बचा इधर, इधर बचेगा सिर्फ थ्री कॉस स्क्वायर ए, ये हमारा एक अलग एक टर्म बचेगी। अब आगे से सॉल्व करेंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक वैल्यू हम यहाँ एक या फिर एक प्रॉपर्टी हम कह सकते हैं। तो प्रॉपर्टी हम यहाँ देखते हैं वो है कि अगर कोई टर्म है टू कॉस स्क्वायर बी में अगर लिखा हुआ है, ये जो टू कॉस स्क्वायर बी हम यहाँ लिख रहे हैं इसे थीटा के रूप में हम यहाँ पे एक तरह से रिप्रेजेंट करके भी देख सकते हैं। तो ये हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर बी जो है, इसे हम किस तरह से लिखेंगे, इसे हम लिखेंगे four minus three cos square A, इस तरह से हम इसे यहाँ लिखेंगे। अब इसे ये इस वाली टर्म को यहाँ पर हम सिंप्लीफाई कर, करने के लिए यूज करते हैं। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा निकल कर आया कि टेन ए तो एज यूजुअल हमने यहाँ लिखा इज इक्वल टू, ये किसके इक्वल हो गया टेन टू बी के, और टू कॉस स्क्वायर बी को हमने क्या लिखा four minus three cos square A minus one, whole upon में हमारे पास क्या है थ्री कॉस स्क्वायर ए है। अब ये हो गया फोर माइनस वन थ्री, तो थ्री थ्री दोनों में कॉमन आ जाएगा, तो ये क्या निकला हमारे पास tan two B into three common लिया तो अंदर बचा हमारे पास one minus cos square A, ये हमारे पास अंदर बच गया। अपॉन में क्या है थ्री कॉस स्क्वायर ए है। अब ये थ्री थ्री कैंसिल आउट हो जाएंगे। सो, अब रिमेनिंग टर्म हमारी जो है वो क्या बचेगी हमारे पास, क्या निकल कर आएगी tan A is equals to tan two B one minus cos square A को हम लिख सकते हैं sine square A upon cos square A. तो sine square A upon cos square A ये किसके इक्वल हो जाएगा टेन स्क्वायर ए के। तो ये हो जाएगा tan A is equals to tan two B into tan square A, ये हो गया। अब ये टेन है और ये स्क्वायर पार्ट कैंसिल, इधर बचेगा one is equals to tan two B into tan A.
ये हमारे पास एक अलग स्टैंडर्ड वैल्यू बचेगी। अब इसे और सिंप्लीफाई करके हम लिखेंगे। अब हम टेन को साइन कॉस में कन्वर्ट करते हैं तो ये हो जाएगा sine two B upon cos two B into sine A upon cos A is equal to one. अब इसका हम एलसीएम लेके इसे सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो गया, ये हो जाएगा हमारा साइन टू बी, एलसीएम लेने की तो रिक्वायरमेंट है नहीं, तो ये हो गया हमारा sine two B into sine A is equal to ये हो जाएगा cos two B into cos A. अब क्या करेंगे, ये जो हमारा इस दोनों टर्म्स को एक साथ एक साइड पे रखेंगे तो ये लिख लेंगे हम इन्हें cos two B dot cos A minus sine two B into sine A. अब ये किसका फॉर्मूला हो गया, ये हो गया cos A cos A cos B minus sine A sine B means cos A plus B. ये एक फॉर्मूला होता है कि cos A plus B जो है वो किसके इक्वल होता है, वो इक्वल होता है cos A cos B minus sine A sine B के, ये इसके इक्वल होता है। अब यही यहाँ पे ये प्रॉपर्टी यूज कर लेंगे, अगर ये फॉर्मूला यहाँ पे ये यूज हो गया तो ये यहाँ पे यूज करने के बाद हमारे पास क्या निकल कर आया, ये निकल कर इसकी वैल्यू आ जाएगी कि cos A plus two B, ये किसके इक्वल हो गया, ये हो गया हमारे जीरो के इक्वल हो गया। ये दोनों टर्म्स एक साथ एक साइड आ जाएगी तो इधर जीरो रहेगा, ये हमारा जीरो के इक्वल आ गया। अब cos जीरो किस वैल्यू पे होता है, cos जीरो होता है cos 90 डिग्री पर ये वैल्यू जीरो होती है। तो यहाँ पर ये कितना वैल्यू आया इसका, ये हो गया a plus two B is equal to pi by two. तो a plus टू बी की वैल्यू कितनी आ गई, a plus टू बी की वैल्यू आ गई पाई बाय टू वैल्यू आ गई। तो a plus टू बी हमें यहाँ पर ही फाइंड करना था, तो a plus टू बी की वैल्यू यहाँ पर क्या है, option number D pi by two.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।